नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। आपके SSC CHSL एग्जाम और सीपीओ में भी ऐसा प्रश्न आया जो बच्चे वहां देख के छोड़ आ रहे थे। अब सीजीएल का एग्जाम आ रहा है, डिट्टो क्वेश्चन पूछा जाएगा। instalment देख के आप डर जाते हो क्योंकि ये instalment के फॉर्मूले से होता नहीं। एक फॉर्मूला होता है सिंपल इंटरेस्ट पे instalment निकालने का, hundred A upon hundred T plus R into T into T minus one by two. But उस फॉर्मूले से यह प्रश्न हो नहीं रहा, तो ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में सीधे देखने में आएगा। सीधे देखने का मतलब कि जब सीजीएल देने जाओगे तो आपके शिफ्ट में एक प्रश्न इस टाइप का मतलब जरूर से जरूर मिलेगा, और वो बहुत इजी होता है, बस कॉन्सेप्ट थोड़ा सा समझना है, आराम से कर लोगे। तो चलो हम दिखाते हैं आपको जो सीएचएसएल में प्रश्न आया था। प्रश्न कुछ इस प्रकार से आता है कि सिंपल इंटरेस्ट पे आपसे पूछा जाता है कि कुछ एक्स अमाउंट था जो आपने देना था, आपने वाई अमाउंट डाउन पेमेंट कर दिया, बचा एक्स माइनस वाई अमाउंट, और इस अमाउंट को कुछ ए ए की एक्स instalment में देते हैं, मान लो एम instalment में देते हैं, यानी कि आपको मान लो बीस हजार पे करना था, आपने दस हजार पे कर दिया, बचा दस हजार, दस हजार को आपको दो दो हजार, दो हजार या इक्कीस सौ की पांच instalment में पे करना है, तो आपको बताना है रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा। अब आप ऐसा प्रश्न देख के जाते हो डर कि अरे भैया ये तो क्या ही हो गया, कैसे होगा। तो इस बार सीएचएसएल में भी वैसा ही प्रश्न है। पहले सीएचएसएल वाला प्रश्न देखो, ये सीएचएसएल का प्रश्न है कि रहना ने एक स्कूटी खरीदी वगैरह वगैरह। ये प्रश्न करवाने से पहले मैं आपको एक बहुत आराम से छोटा सा प्रश्न इस पे करवाता हूं, वहां से कॉन्सेप्ट सीखेंगे और उसके बाद आप हर प्रश्न को दो मिनट क्या दो मिनट में कॉन्सेप्ट सीखेंगे और तीस सेकंड में प्रश्न करेंगे आने वाले, ठीक है। तो चलो मैं सीधे ले चल रहा हूं आपको प्रश्न पे, ठीक है। पहले एक छोटा सा प्रश्न मैं उस पर उठाता हूं, मैंने तीन चार प्रश्न उठाए, ठीक है। ये देखो पहला प्रश्न हमने उठा लिया, इसके बाद तो नहीं है ना, हाँ चलो ठीक। चलो ये एक प्रश्न पहले वैसे देखते हैं, उसके बाद हम करते हैं अपना वाला जो सीएचएसएल में आता है, और एक प्रश्न होमवर्क दे दूंगा ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियरिटी कितनी हो पाई ये क्लियर हो जाए, ठीक है। क्या कहा गया, प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा। एक अलमारी है अलमीरा जो अट्ठारह सौ रुपए कैश में खरीद सकते हो या फिर छह सौ रुपए का डाउन पेमेंट कर दो और दो मंथली instalment दे दो छह सौ दस रुपए की। कैसी instalment? Monthly instalment. तो आपसे कहा गया रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना चार्ज किया गया। बहुत आसान सा प्रश्न है। देखो अगर मैं कहता कि आप आज जाते लेने तो अलमारी वाला क्या कहता कि अट्ठारह सौ रुपए मुझे दे दो और आप अलमारी ले जाओ। लेकिन आप कहते हो भैया अभी कौन सा मेरी नौकरी लगी है, मेरे घर से तो लिमिटेड अमाउंट आता है, पांच ही हजार पापा भेजते हैं, तो आप मुझे क्या काम करो कि instalment पे दे दो, क्योंकि अलमारी की शौक लगी है मुझे, मैं गर्लफ्रेंड ने बोला कि अलमारी के बगैर इस रूम में आऊंगी ही नहीं। तो यानी कि अट्ठारह सौ रुपए आपके पास है नहीं, आपने छह सौ रुपए जो थे वो दे दिया, बाकी का जो बचा यानी कि बारह सौ रुपए, उसको आप क्या काम कर रहे हैं, छह सौ दस, छह सौ दस की instalment में पे कर रहे हैं, ठीक है। यानी अब आपके दिमाग में आया होगा कि हमने ये बारह सौ उठाया, छह सौ दस, छह सौ दस की instalment में पे किया, यानी आपको कितना वैसे पे करना था बारह सौ रुपए, आपने पे कितना किया छह सौ दस और छह सौ दस मिला के यानी कि बारह सौ बीस रुपए पे किया। यानी मैं आपसे पूछूं कि ब्याज के रूप में कितना पे किया, तो ये सिंपल इंटरेस्ट पे किया।
तो कितना पे किया? सिंपल इंटरेस्ट कितना पे किया? बारह सौ रुपए के बजाय बारह सौ बीस पे किया, यानी कि बीस रुपए ब्याज के रूप में पे किया, ठीक है। अब एक कॉन्सेप्ट होता है स्यूडो प्रिंसिपल का, यानी कि झूठा प्रिंसिपल एक बनाते हैं, यानी कि जो मूलधन है उसको झूठा बनाते हैं। कैसे? देखो समझो बात को, झूठा प्रिंसिपल कह के भी मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, आप मुझे छोटा सा दिमाग में एक चीज, अगर मैं कहता कि आपने उधार कितना लिया, आप कहते बारह सौ रुपए, बारह सौ रुपए आप दुकानदार का उधार करके आए थे, यानी पहले महीने इस पे ब्याज देना था, और दूसरे महीने चूंकि बारह सौ में से आपने छह सौ दस instalment पे कर दी, तो दूसरे महीने कितना बचेगा, बारह सौ में से छह सौ दस कम हो जाएगा, यानी कि पांच सौ नब्बे पे ब्याज देना था। यानी अगर मैं ऐसे कहूं कि सूडो प्रिंसिपल आपका क्या बनेगा, झूठा वाला प्रिंसिपल, तो आप कहेंगे बारह सौ रुपए पहले पहले महीने के लिए प्रिंसिपल बना था और दूसरे महीने के लिए पांच सौ नब्बे, हम कह सकते हैं कि सत्रह सौ नब्बे का सूडो प्रिंसिपल है। आप कहेंगे ये क्या मतलब, फिर से समझो, मैं कहूं अगर छह सौ रुपए पे, मैं एक एग्जांपल लेता हूं, मान लो छह हजार रुपए पे तीन साल का ब्याज निकालना है, तो मैं ये कह सकता हूं कि छह हजार रुपए पे एक साल का ब्याज निकालो, फिर छह हजार रुपए पे एक साल का ब्याज निकालो, फिर छह हजार पे एक साल का ब्याज निकालो, तीनों जोड़ दो तो वही ना मतलब वो। वही मैं कह रहा हूं कि आप क्या काम करो कि बारह सौ रुपए जो आपको देना था, बारह सौ रुपए जो आपको उधार चुकाना था, उसमें पहले महीने बारह सौ, देखो बारह सौ अभी आज उधार करके आए, एक महीने बाद ही तो instalment देने जाओगे, यानी एक महीने बाद जब जाओगे तो बारह सौ रुपए पे ही तो ब्याज लगेगा। कितने महीने का? एक महीने। बारह सौ रुपए ब्याज लगा, आपने छह सौ दस रुपए पे कर दिया, छह सौ दस रुपए दे दिए। अब आपके पास कितना मूलधन बचा? बारह। देखो जो वो होता है अपना सिंपल इंटरेस्ट पे instalment जो होती है उसमें हम जब ब्याज देते हैं, मतलब जब instalment देते हैं तो मूलधन में से ही घट जाती है, यानी बारह सौ रुपए में हमने छह सौ दस वापस कर दिया। अब अगले महीने के लिए मूलधन बचा हमारा पांच सौ नब्बे, तो हम कह सकते हैं बारह सौ रुपए एक महीने, अगले महीने पांच सौ नब्बे, तो हम कहें बारह सौ नब्बे पे एक महीने का ब्याज, फिर पांच सौ नब्बे पे एक महीने का ब्याज, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि सत्रह सौ नब्बे पे एक महीने का ब्याज। अरे अगर मैं कहूं बारह सौ रुपए पे एक महीने का साधारण ब्याज, फिर पांच सौ नब्बे पे एक महीने का साधारण ब्याज, दोनों जोड़ना है तो मैं मूलधन ही जोड़ के एक महीने का निकाल देता हूं, यानी वही स्यूडो प्रिंसिपल सत्रह सौ नब्बे हो गया। आप समझो सत्रह सौ नब्बे रुपए प्रिंसिपल था, हमने इस पे ब्याज दिया बीस रुपए का, कितने महीने में, हमें भूल जाना है, हमने कहा जब दो महीने की बात हो रही थी, लेकिन जब हमने स्यूडो प्रिंसिपल ले लिया, जैसे हमने कहा बारह सौ बारह सौ रुपए पे एक महीने का ब्याज, पांच सौ नब्बे पे एक महीने का ब्याज, एक एक महीने का हम अलग अलग ना जोड़ के हम मूलधन को ही जोड़ के एक महीने का कर दे रहे हैं, यानी कि सत्रह सौ नब्बे पे एक महीने का ब्याज। हमें पता चल गया मूलधन सत्रह सौ नब्बे, हमें पता चल गया टाइम एक महीने यानी कि एक बटे बारह वर्ष, ठीक है, हमें पता चल गया रेट, नहीं रेट निकालना है, और हमें सिंपल इंटरेस्ट, सिंपल सी बात है। आपने कहा बहुत आसान हो गया, मैंने कहा कैसे? आपने कहा सिंपल इंटरेस्ट का मुझे फॉर्मूला पता है, मैंने कहा क्या होता है? आपने कहा principal into rate into time by hundred. तो मैंने कहा जब प्रश्न में रेट ही निकालने को आता है तो आप यहां से सीधे क्यों नहीं लिख देते कि रेट बराबर hundred into hundred into सिंपल इंटरेस्ट बटे प्रिंसिपल गुणे टाइम, तो आपका सीधे रेट निकल आएगा। यानी यहाँ पे रेट कितना हो जाएगा, रेट हो जाएगा हंड्रेड इंटू सिंपल इंटरेस्ट कितना है मेरे भाई, हंड्रेड इंटू सिंपल इंटरेस्ट कितना है, सिंपल इंटरेस्ट आपने कहा बीस रुपए हमने पे किया, बीस बटे प्रिंसिपल कितना है, प्रिंसिपल आपने कहा सत्रह सौ नब्बे है, और गुणे टाइम एक महीने है तो एक बटे बारह, तो एक यहाँ बारह ऊपर आपका निकल के आ गया रेट। तो यहाँ से आप सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक जीरो से ये जीरो कट गया, सात नौ सोलह एक सत्रह, इसको लगभग हम एक सौ अस्सी माने, अगर मैं मान लेता हूँ एक सौ अस्सी लिखा है ये, तो बारह से कटे गए पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, पांच या पंद्रह, पांच चौको बीस, यानी चालीस बटे तीन, तो कितना हो जाएगा, चालीस बटे तीन, तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट। यानी आपका इंटरेस्ट चूंकि तेरह पॉइंट तीन तीन, हमने एक सौ उन्यासी को एक सौ अस्सी किया था, यानी हर को बढ़ाया था, तो आंसर इससे थोड़ा बड़ा आएगा, हर को बढ़ा देंगे तो जो हमारा आंसर है वो छोटा आया होगा, यानी कि हर छोटा था, यानी कि तेरह पॉइंट तीन तीन से थोड़ा ज्यादा, तो तेरह पॉइंट चार एक परसेंट पर एनम आपका इंटरेस्ट। समझ में आया मैंने क्या समझा? आपको स्यूडो अगर आप आज देने जाते तो बारह सौ रुपए दे के आते, लेकिन चूंकि आज आपके पास है नहीं और आपको छह सौ दस, छह सौ दस की instalment पे करनी पड़ी। मैंने कहा आपने कुल कितना पे किया, आपने कहा बारह सौ बीस, यानी सिंपल इंटरेस्ट बारह सौ रुपए की जगह बारह सौ बीस, यानी सिंपल इंटरेस्ट बीस रुपए का। मैंने कहा पहले महीने अगर जाते आप पे करने तो बारह सौ रुपए पे एक महीने का इंटरेस्ट होता, बारह सौ रुपए ही तो उधार करके आते तो एक महीने का इंटरेस्ट। अब आपने छह सौ दस दे दिया तो बचा कितना, पांच सौ नब्बे, उस पर एक महीने का इंटरेस्ट। तो मैंने वही कहा कि ओवरऑल हम बारह सौ रुपए पे एक महीने का इंटरेस्ट, पांच सौ नब्बे पे एक महीने का इंटरेस्ट ना कह के हम क्या काम कर रहे हैं, बारह सौ, पांच सौ नब्बे, सत्रह सौ नब्बे पे एक महीने का इंटरेस्ट निकाल रहे हैं। सत्रह सौ नब्बे हमें मूलधन मिल गया, समय पता है एक महीने, क्योंकि हमने अलग अलग महीने ना करके मूलधन ही जोड़ लिया, यानी कि हम एक महीने बारह सौ, एक महीने पांच सौ नब्बे ना करके हमने क्या काम किया, सत्रह सौ नब्बे पे एक ही महीने कर लिया, तो हमारा मूल टाइम हो गया एक महीने, यानी एक बटे बारह वर्ष। रेट निकालना था, सिंपल इंटरेस्ट हमें पता था, हमने फॉर्मूले पे रखा, हमारा आंसर आ गया। अभी जब चूंकि कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं तो आपको लगा होगा कि बहुत क्लिष्ट है, नहीं है क्लिष्ट। अब हम आते हैं अगला प्रश्न करते हैं, एक प्रश्न आपका होमवर्क होगा, चलो तीन instalment वाला कर लेते हैं, ये देखो तीन instalment वाला कर लेते हैं, फिर हम मेन प्रश्न करेंगे, उसके बाद एक होमवर्क दे दूंगा। चलो इस प्रश्न को बजाओ। स्कूटर था अट्ठाईस हजार रुपए कैश पे अवेलेबल था, या फिर चौहत्तर सौ रुपए की कैश डाउन पेमेंट दे दो, तीन सॉरी चौहत्तर सौ रुपए की कैश डाउन पेमेंट दे दो और सात हजार की तीन मंथली instalment दे दो। आपको रेट बताना। देखो अट्ठाईस हजार रुपए अगर आज आप, आप मान लो स्कूटर से घूमने का मन है, आपकी गर्लफ्रेंड कहती है कि लॉन्ग ड्राइव पे चलेंगे स्कूटर से, बट आपके पास तो है नहीं पैसा। आप क्या कह रहे हो कि भैया घर से दस ही हजार मिलता है, पंद्रह सौ रूम का भाड़ा चला जाता है, पिचासी सौ बचता है, लेकिन पंद्रह सौ में मैं खा पी लूंगा और सात हजार महीने का instalment भर लूंगा और जो पैसा मेरी गर्लफ्रेंड ने पचहत्तर सौ गिफ्ट किया था वो डाउन पेमेंट कर दूंगा। यानी अट्ठाईस हजार का स्कूटर जो था उसमें से चौहत्तर सौ रुपए आपने डाउन पेमेंट दे दिया, यानी अभी आपको उधारी कितने की है?
उधारी कितने की करके आए? अट्ठाईस हजार में से सात हजार चार सौ दे दिया, यानी बीस हजार छह सौ की उधारी चढ़ गई है। ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। अब आपने बीस हजार छह सौ रुपए, बीस हजार छह सौ का उधारी करके आप क्या काम कर रहे हो, सात हजार रुपए पर महीने की instalment दे रहे हो तीन महीने तक, सात हजार सात हजार सात हजार, यानी आपने टोटल कितना पे किया इसकी जगह पे, सात हजार तीन महीने, यानी इक्कीस हजार, इक्कीस हजार रुपए आपने पे किया। बीस हजार छह सौ उधारी करके आए थे, इक्कीस हजार पे करना पड़ा, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट कितना पे किया आपने, चार सौ रुपए। सिंपल सी बात हो गई। अब आपने एक चीज बता, मैं स्यूडो प्रिंसिपल निकालने जाता हूँ। स्यूडो प्रिंसिपल क्या होता है कि आप बीस हजार छह सौ की उधारी करके आए थे पहले महीने इसी पे ब्याज, लेकिन दूसरे महीने बीस हजार छह सौ पे नहीं सात हजार आपने पे कर दिया, यानी कि तेरह हजार छह सौ पे ब्याज चलना चाहिए। और चौथे महीने तेरह हजार छह सौ में से फिर सात हजार, देखो यहाँ पे आप सात हजार देके आ गए, तो पहले महीने का खत्म। दूसरे दूसरे महीने की शुरुआत के लिए तेरह हजार छह सौ मूलधन हो गया, फिर दूसरे महीने के अंत में गए आप सात हजार फिर पे करके आए, यानी तीसरे महीने के लिए मूलधन कितना बचा, छाछठ सौ। सिंपल सी बात। अब आपने कहा हमने टोटल कितना पे किया, देखो बीस हजार छह सौ, तेरह हजार छह सौ और छाछठ सौ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, छह तीन अठारह सौ, छह एक सात तीन दस और दो एक तीन एक, यानी कि चालीस हजार आठ सौ रुपए हमारा सूडो प्रिंसिपल। हम ऐसा कह सकते थे बीस हजार छह सौ पे एक महीने का ब्याज, तेरह हजार छह सौ पे दो महीने का ब्याज, छाछठ सौ पे तीन महीने का ब्याज, ऐसा कह सकते थे ना। लेकिन हम ऐसा ना कहे कि हम चालीस हजार आठ सौ पे, सॉरी हमने कहा बीस हजार छह सौ पे एक महीने का ब्याज, तेरह हजार छह सौ पे फिर एक महीने का ब्याज, फिर छियासठ सौ पे एक महीने का ब्याज। तो हमने ऐसा ना करके हमने एक बात बताओ, अगर मैं कहूँ बीस रुपए पे एक महीने का ब्याज और फिर दस रुपए पे एक महीने का ब्याज, तो हम ऐसा कह सकते हैं अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बराबर है तो बीस प्लस दस पे एक महीने का ब्याज, ये तो कह सकते हैं मूलधन जोड़ सकते हैं। तो आपने कहा बीस हजार, अगर ये नहीं समझ आ रहा, मान लो कि रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट है, तो बीस, बीस रुपए पे एक साल का ब्याज अगर मैं कहूं तो बीस या एक महीने का ब्याज कहूं, दस परसेंट मासिक ब्याज दर है, तो बीस रुपए पे दस परसेंट की रेट से दो रुपए इधर ब्याज मिला, और दस रुपए पे दस परसेंट की रेट से एक रुपए इधर, और अगर हम बीस और दस तीस पे निकालते दस परसेंट की रेट से तो तीन रुपए। तो वही तो हमने कहा चाहे दो रुपए प्लस एक रुपए इकट्ठे करके कर लो और चाहे अलग अलग। तो हमने कहा कि बीस हजार छह सौ पे एक महीने का ब्याज, तेरह हजार छह सौ पे एक महीने का ब्याज, छाछठ सौ पे एक महीने का ब्याज, ऐसे करके सूडो प्रिंसिपल निकाल लिया, यानी हमारा प्रिंसिपल आ गया इतना। प्रिंसिपल पता है, सिंपल इंटरेस्ट पता है, हमारा रेट क्या होता है, hundred into simple interest upon principal into time. आपने कहा हंड्रेड इंटू सिंपल इंटरेस्ट कितना है मेरे भाई, चार सौ बटे प्रिंसिपल चालीस हजार आठ सौ और गुणे टाइम एक महीने यानी एक और ये ऊपर बारह आ गया। सिंपल सी बात, समझ में आया नहीं आया? चलो कर लेते हैं। एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो, चार सौ आठ को आठ से काट देंगे पचास आ जाएगा, ये काटेंगे इक्यावन आ जाएगा, तीन से कटेगा चार हो जाएगा, तीन से कटेगा सत्रह हो जाएगा, पचास चौक को दो सौ, दो सौ बटे सत्रह, तो सत्रह एक नम सत्रह, तीस बचेगा, सत्रह एक नम सत्रह, सत्रह एक नम सत्रह, सत्रह एक नम सत्रह, बचा कितना, तेरह, एक सौ तीस, तो सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस हो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, और फिर एक सौ दस बचेगा, सत्रह छक्के एक सौ दो, यानी कि ग्यारह दशमलव सात छह परसेंट का इंटरेस्ट हो जाएगा। तो ग्यारह दशमलव सात छह परसेंट का इंटरेस्ट हो जाएगा, ग्यारह दशमलव सात छह परसेंट का इंटरेस्ट हो गया। क्लियर, क्लियर हो गया। अच्छा, अब अगले प्रश्न पे आ जाते हैं, अगले प्रश्न पे आ जाते हैं, ठीक है। कहाँ चला गया अगला प्रश्न, जो हमारा CHSL में आया था उस पे आते हैं। ये था CHSL में आया, दिख रहा है, इस पे करेंगे, उसके बाद क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपके दिमाग में बस एक चीज घूमेगी कि भैया आ, आने वाले प्रश्न कैसे आएंगे, जल्दी से मैं दो नंबर बटोरूं। देखो, रहना को एक स्कूटी खरीदनी थी जो चालीस हजार रुपए उसे देने पड़ते, चालीस हजार रुपए रहना दीदी दे आती तो उनको स्कूटी मिल जाती। बट क्या हुआ कि चालीस हजार दीदी के पास इकट्ठे थे नहीं, तो दीदी ने क्या काम किया, दीदी कहती कि भैया देखो एक काम करते हैं, पच्चीस हजार तो आप अभी हमसे ले लो और बाकी चार हजार चार हजार की instalment ले लो। अगर वो पच्चीस हजार अभी पे करा रही, यानी उनका उधारी कितने की चढ़ रही है, पंद्रह हजार की, पंद्रह हजार रुपए की उधारी चढ़। उन्होंने कहा चार महीने में मैं चार चार हजार की दर से दूंगी, यानी चार हजार चार हजार चार हजार चार हजार, यानी उन्होंने चार चौको सोलह हजार रुपए पे किए। पंद्रह हजार के बदले उन्होंने सोलह हजार पे किए, इसका मतलब इंटरेस्ट कितने का पे किया, एक हजार रुपए का। <coughs> सिंपल इंटरेस्ट आपको पता चल गया एक हजार रुपए का, राइट। पंद्रह हजार रुपए की मैं बात करता हूं, पहले महीने पंद्रह हजार पे ब्याज चढ़ेगा, दूसरे महीने चार हजार कम हो जाएगा यानी ग्यारह हजार पे ब्याज चढ़ना चाहिए, तीसरे महीने फिर चार हजार कम हो जाएगा यानी सात हजार पे ब्याज चढ़ना चाहिए, और तीसरे महीने सात हजार के बजाय तीन हजार पे ब्याज चढ़ना चाहिए। मैं स्यूडो प्रिंसिपल निकाल लेता हूँ, यानी प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, जोड़ दो पंद्रह ग्यारह छब्बीस सात तैंतीस तीन छत्तीस, यानी कि छत्तीस हजार रुपए हमारा स्यूडो प्रिंसिपल हो गया। हमारा प्रिंसिपल पता है, हमारा सिंपल इंटरेस्ट पता है, हमारा टाइम पता है, तो यहां से रेट कितना होता है, hundred into simple interest, simple interest लिख लिया, हंड्रेड इंटू सिंपल इंटरेस्ट बटे प्रिंसिपल गुणे टाइम एक बटे बारह, यानी एक इधर आया बारह इधर। आपने कहा क्या काम करूंगा, मैंने कहा कुछ ना करो, आप एक दो तीन जीरो एक दो तीन जीरो, बारह से छत्तीस कटा तीन हुआ, सौ बटे तीन यानी कि तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट आपका आंसर है। समझ में आ गया, समझ में आया मेरे भाई, समझ में आ गया एकदम। तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट हो गया, तो तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट आपका आंसर आ गया, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट आपका आंसर आ गया। समझ आया आपको? बस स्यूडो प्रिंसिपल पे फोकस करना। मैं कहूँ पंद्रह हजार पे एक महीने का ब्याज, फिर ग्यारह हजार पे एक महीने का ब्याज, फिर सात हजार पे एक महीने का ब्याज, फिर तीन हजार पे एक महीने का ब्याज। तो आपने कहा ऐसा क्यों कर रहे हो कि पंद्रह हजार पे आप प्रिंसिपल जोड़ लो और सब पे मिला के एक महीने का ब्याज कर दो। <coughs> ठीक है, यही तो मतलब हुआ कि पंद्रह हजार पे एक महीने का ब्याज कैलकुलेट, फिर ग्यारह हजार पे एक महीने, जब रेट बराबर है तो सब मूलधन ही जोड़ लो, यानी स्यूडो प्रिंसिपल निकालो। ठीक है, इस पे एक और प्रश्न करते हैं, समझ आया?
एक और प्रश्न कर लेते हैं, फिर हमारा काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। ये देखो, एक वॉच है जो 960 रुपए कैश में बेची जाती है या 480 का डाउन पेमेंट करके और दो मंथली instalment 245 की दे दो। देखो अगर आप घड़ी देने गए, मान लो वैलेंटाइन डे चल रहा था, 960 रुपए में आपको घड़ी मिल रही थी, लेकिन आपके, आपने क्या कहा कि भैया मैं तो ट्यूशन पढ़ाता हूँ, 500 रुपए मुझे मिलते हैं, तो 480 रुपए अभी मेरे पास है, वो ले लो, 20 रुपए का तो मैं टिक्की खाऊंगा, 10 कम है, 10 की गर्लफ्रेंड, यानी बचा कितना 480, ये उधारी कर लो। मान लो मेरी दुकान थी, मैंने कहा भाई छोटा है, अब ऐसे भी मना नहीं कर सकते, वैलेंटाइन वीक चल रहा है, तो 480 रुपया जो उधारी मैं कर देता हूँ। आप कहते हो भैया मैं कैसे पे करूंगा, मैंने कहा भैया एक काम करो, चूंकि मैं लूंगा ब्याज तो 245 अभी पे कर देना अगले महीने, और उसके अगले महीने 245 पे कर देना। आपने कहा ठीक है भैया, लेकिन आपकी गर्लफ्रेंड पूछती कि बाबू ये बताओ कि ब्याज कितना देना पड़ा। आप कहते हो ये तो कैलकुलेट करना पड़ेगा। वो कहती है ऐसे तो मैं कैलकुलेट दूं, वो तो SSC की तैयारी कर नहीं रही। वो कहती है 245 दूं ना, 490, आपने 480 उधार किया था, 490 पे करके, यानी 10 रुपए सिंपल इंटरेस्ट पे किया आपने। आपने कहा बाबू लेकिन सिंपल इंटरेस्ट नहीं कैलकुलेट करना, मेरे दिमाग में रेट घूम रहा है कि रेट कैसे निकलेगा। तो मैंने कहा एक बात बताओ कि तुम दोनों पागल हो क्या, अभी मैंने सिखाया 480 रुपए में पहले महीने 480 पे ब्याज लगेगा और दूसरे महीने 245 आप पे करके आओगे, यानी कि 235 बचेगा, यानी अगले महीने आपको 235 पे ब्याज पे करना पड़ेगा। यानी ओवरऑल आपका सूडो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, चार दो छह एक सात, सात सौ पंद्रह रुपए सूडो प्रिंसिपल हुआ आपका, 715 प्रिंसिपल आ गया। आपके पास सिंपल इंटरेस्ट है, तो यहां से रेट क्या होती है, आपने कहा अपनी गर्लफ्रेंड को बिठाया, आपने ए फोर साइज पेपर लिया, कहते देखो एक सेकंड में चुटकी में निकालूंगा, 100 इंटू सिंपल इंटरेस्ट बटे प्रिंसिपल इंटू एक बटे बारह, क्योंकि ये महीने वाला वही सूडो प्रिंसिपल वाला कॉन्सेप्ट। अब आपको कॉन्सेप्ट इसमें सॉल्व करने में तो दिक्कत है नहीं आपको। आपने कहा पांच दूनी दस, पांच से काटूंगा एक सौ तैंतालीस हो जाएगा। मैं कहा अच्छा 143 कैसे हुआ, आप कहते हो ये, ये तो मुझे पता। मैं कहा अच्छा इसको हम क्या काम करते हैं, इसको 2400 लिख लेते हैं और 2400 में 143 से डिवाइड करते हैं, ठीक 143 से डिवाइड कर दो तो 143 से डिवाइड करोगे, 143 से करने में 143 हो जाएगा, बचेगा कितना, अगर 243 होता तो 100 बचता, लेकिन 243 नहीं है, यानी सत्तानवे बचेगा, यानी 970 बचेगा। 970 के लिए चौदह छक चौरासी, चौदह सत्ते अट्ठानवे, सात बार जाएगा नहीं, यानी कि चौदह छक चौरासी, चौरा छह बार ले जाओगे तो ये कितना हो जाएगा, चौदह छक चौरासी, यानी 840 उधर हुआ था और 18 और, यानी कि 858 हो गया। 970 में से एक आठ सौ अट्ठावन घटेगा, कितना बचेगा, 112, 112 के बाद जीरो लगेगा, यानी कि 1120 हो जाएगा। चौदह सत्ते अट्ठानवे, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, यानी कि सात, सोलह दशमलव सात परसेंट के करीब आपका आंसर हो जाएगा, सोलह दशमलव सात परसेंट के करीब आपका आंसर हो जाएगा। आपने कैलकुलेट करके दे दिया, मैं कैलकुलेट करके एक चेक बता दे रहा हूं आपको कितना होगा, चौबीस सौ बटे एक सौ तैंतालीस, तो आपका सोलह दशमलव सात आठ परसेंट के करीब आ जाएगा। आपने गर्लफ्रेंड को बताया, वो इंप्रेस हो गई, आपका SSC भी निकल जाएगा और अब आपका काम भी हो गया। तो आपने कॉन्सेप्ट समझा, आपको क्या काम करना है, सूडो प्रिंसिपल निकालना है। सूडो प्रिंसिपल निकलने के बाद आपका प्रश्न 10 सेकंड का बचता है।